Hello students, I am Shelly from SGTB Senior Secondary School, your music teacher. आज की हमारी ताल है kehrva ताल। हमने पहले किए हैं दादरा, रूपक झप ताल, तो आज हम करेंगे kehrva। तो आपको हमेशा बताते हैं कि जब भी आप कोई ताल करते हैं तो उसको करने से पहले उसका शॉर्ट परिचय जरूर लिखना है। तो शॉर्ट परिचय कैसे लिखना है? सबसे पहले हम ताल का नेम लिखेंगे। जैसे इसका नाम है kehrva, तो हमने लिखा इसका नेम kehrva। इसके बाद इसमें मात्राएं कितनी हैं? इसमें मात्रा है आठ। विभाग कितने हैं? दो। मात्रा आठ, विभाग दो। ताली कितनी है? एक ही है। कौन सी मात्रा पर? पहली मात्रा पर। खाली एक ही है, कौन सी मात्रा पर? पांचवी मात्रा पर, यानी कि फिफ्थ मात्रा पर इसकी खाली है। जैसे कि आपको पता है कि सम का साइन क्रॉस और खाली का साइन जीरो होता है। तो ये होता है आपका शॉर्ट परिचय, जिसको आपको लिखना है सबसे ऊपर। जब भी आप कोई ताल लिखना चाहेंगे पेपर में या कहीं भी, तो आपको उसको लिखने के लिए सबसे पहले इसका शॉर्ट परिचय देना है। उसके बाद आपने बनानी है टेबल। टेबल कैसे बनेगी? इसी के सहारे बनेगी। मात्रा आठ, आपने आठ तक काउंटिंग लिखनी है। विभाग दो, उसको टू पार्ट में डिवाइड करना है। फिर लिखा है ताली पहली मात्रा पर, जो कि हमारा सम है पहली मात्रा पर, खाली पांचवी मात्रा पर, यहाँ आपने खाली बना दिया, यहाँ मात्रा और यहाँ सेंटर में लिखने हैं बोल। इस ताल के बोल क्या हैं? धा, गे, ना, ती, ना, के, धिन, ना। क्लियर? धागे नाती ना के धिन ना, ये होती है एक गुण, जिसको हम ठाह भी बोलते हैं। क्लियर? इसको आप एग्जाम में देखेंगे, कई बार ठाह लिखा होता है, कई बार लिखा होता है कि kehrva ताल का ठेका लिखें। तो ठेका मीन्स इसकी एक गुण, ठाह मीन्स एक गुण, एक गुण मीन्स एक गुण। दुगुन का एक ही वर्ड है दुगुन। दुगुन कैसे बनानी है? किसी भी ताल की दुगुन आए, बाकी सब सेम रहता है, इसमें बोल जो होते हैं वो डबल हो जाते हैं। ये एक और ये दो नीचे आ गए, फिर दो ये नीचे आ गए, फिर नेक्स्ट टू वो इसके नीचे आ गए, फिर नेक्स्ट टू इसके नीचे आ गए। ये चार मात्रा में हमारी ताल खत्म हो गई, क्योंकि दुगुन में चल रहे हैं हम। दुगुन क्या होती है? जैसे धागे, नाती, नाके, धिन्ना, ये एक मात्रा में दो बोल बोलने होते हैं। क्लियर हो गई? अब हम आगे क्या करेंगे? आगे इसी सेट को रिपीट कर देंगे। तो ये हो जाता है दुगुन। इसी तरह से तिगुन भी बनती है और चौगुन भी बनती है। इसके बाद आपने क्या लिखना है? इसके बाद आपने लिखना है विवरण। विवरण में क्या लिखना है कि ये ताल कितने मात्रा की है? विभाग दो होते हैं। मात्राएँ आठ, विभाग दो, प्रत्येक में चार चार मात्रा के होते हैं। ये तो होता है यही विवरण जिसको हम इसके अंदर कर देते हैं। लेकिन अगर आप इसको एक बार ऊपर लिख चुके हैं, नीचे नहीं लिखेंगे तो भी चलेगा। तो आपने लिखना क्या है नीचे वाले में? नीचे वाले में ये लिखना है सबसे ज़्यादा ज़रूरी कि ये कौन सी ताल है? ये तबले की ताल है। तबले पर कुछ तालें ऐसी होती हैं जो प्राचीन होती हैं, वो बजती हैं मृदंग या पखावज पर। और ये जो ताले हम करते हैं शास्त्रीय संगीत वाली, वो चलती हैं तबले पर। और कुछ हम लोकगीत या भजन कहीं गाते हैं तो इसमें ढोलक पे भी यूज़ हो जाती हैं ये। तो ताल किसकी है ये? तबले की ताल है, बंद बोलों की ताल होती है ये। किंतु इसका प्रयोग शास्त्रीय संगीत की अपेक्षा सुगम संगीत, भजन और लोक संगीत में आदि में अधिक होता है। सबसे ज़्यादा किसमें यूज़ करते हैं? इसको शास्त्रीय संगीत में ज़्यादा यूज़ नहीं करते, क्योंकि शास्त्रीय संगीत में लंबी तालें ज़्यादा चलती हैं। ये छोटी ताल है। ये वाली जो ताल है, ये आठ मात्रा की, ये सबसे ज़्यादा यूज़ यूज़ होती है सुगम संगीत, यानी गीत, गज़ल, भजन, उनमें लोकगीत जो आप फोक सॉन्ग सुनते हैं, जैसे राजस्थान के हरियाणवी सॉन्ग, ये सब लोकगीत होते हैं, तो इनमें सबसे ज़्यादा यूज़ होती है। तो आपने ये लाइंस ज़रूर लिखनी है। किसमें? विवरण में। मेन बात हो गई कि ये किस पर बजाई जाती है और किसके साथ बजाई जाती है। ये टू लाइंस आपकी विवरण में ज़रूर होनी चाहिए, क्योंकि बाकी शॉर्ट परिचय आपका इसमें आ जाता है। तो इसको अच्छे से याद कीजिएगा। Thank you.